अट और उसलिए पर फूल नेम एंटर करनी होगी जो भी आपका शॉप हो यहां पर एंटर कर दिजिए एंड इमेल एड्रस एंटर किजिए दैन यहां पर फोन नमबर एंटर कर दिजिए देन ओटीप आपके फोन नमबर पर मिल जाएगे आपको इजिली इसे एंटर हो गया है तन यहां पर क्रेट करनी है पासवर्ड दन रिजिस्टर रिजिस्टर होने के बाद अब हमें सेलेट करनी है स्टोर लिस्टिंग पर यह हम पर अब हमें shop name enter करनी होगी जो भी अब हमारी shop name होगी तो यह हम पर enter कर देना है next अब हमें shop category select करनी होगी जो भी हमारी shop category होगी तो यह हम पर scroll करके select कर देनी है then location को select करना है then यह हम पर state जो भी आपका पर मिनेंट अद्रस होगा टैम पर एंटर करते ना नेक्स अप पान या अधार को सेलेक्ट करनी है देन ट्रेज लाइसेंस को भी आपके पास लाइसेंस होतों कर सकते हो आपके पास होतों कर सकते हुआ ना होता आप एलेक्टिसिटी बिल को भी अप्लोड कर सकते हो आपके शॉप फोटोस को अप्लोड करते नी है देन रिजिस्टर यह हो गया है एक्षन कम्प्रीटेड एक्स्प्लोर ओडर स्टेज करने के बाद आपको यहां पर बहुत सारे आप्शन्स मिल जाएंगे जिसके ओल ओर्डर स्पेंडिंग ओर्डर स्टिलेवर्ड ओर्डर स्टोर्टल प्रॉडर्स अब हमें राइट जेट पर मेंबर्शि आपको नोटिफिकेशन मिल जाएंगे और लेफ्ट पर आपको शेर ओप्शन मिल जाएगा जहां पर आप ईजी ली शेर भी कर सकते हो देन अब हमें यहां पर ट्री होरिजॉंटल लाइन दिखाए देंगे टॉप पर यहां पर अब हमें यहां क्लिक करने पर दिख्विंदाज कस्टमर अप्लिकेशन पर अब लेबल होगा नेक्स्ट आप इनक्टिव करते हो तो आपका स्टोर नहीं दिखाए देगा अब छुट्टी पर हो या फिर तो बिजी हो तो इनक्टिवी कर सकते हो देन आप हमें जाना है प्रोफाइल सेटिंग पर करनी है अब जितने दूरी पर अपना दुकान दिखाना चाहते हो डिजीटली यहां पर अप्लोड करनी है देन यहां पर डिलिवरी चार्जर अब जितने एक्सेप्ट करती हो करते हो यहां पर एंटर करती है नेक्स्ट आपका प्री डिलिवरी आप हो अगर आप कस्टमर क अब अबडेट हो जब अबडेट अबडेट हो चुका है एब हमने जाना है एक डास्ट ऑडेटेग्ट यहां पर हमें प्रोड्क्त एड्स कर देनी है जो भी हब हमारे दुकान में हो प्रोड्ट को यहां पर अड्ड कर देनी होगी इस हमें दूमें कर देना है then ये हो गया then हमें में sub category select करनी है then original prices की then discount में देना चाहते हो तो वो भी हम पर enter कर सकते हो then unit then stock then description project के बारे में जो भी describe करना चाहते हो कर सकते हो next add photo ये हो गई then add product product add हो जाएगी अब हो गई product added then हमें next वाली project को भी add कर देनी है यहां पर जाना है अब हमें product name को enter करना है जो भी आप company लिखना चाहते हैं प्लिक सकते हो यां पर then close the bracket and select subcategories then ये हो गया original price जो भी आपके वरिजिनल प्राइज होगी से यहां पर enter कर देना then discount में देना चाहते हैं तो discount then tune it then या प्रस्टॉक then description जो भी description लिखना चाहते हो लिख सकते हो next photo को upload कर दीजिये friends ये हो गया add product product added अब हमें जाना है edit products पर edit products पर क्लिक करने पर आपको ये interface दिखाए देगा जहां पर आप edit भी कर सकते हो product को delete भी कर सकते हो और stock rates को change भी कर सकते हो और जो भी होगा MRP हो गयरा वो भी आपर change कर सकते हो अब हमें जाना है subscription पर subscription पर तो आपको बहुत सारे updates मिल जाएंगे जिसके 30 days वाला 90, 183, 65 days इतने डिसका भी है आप select करके पेनों कर सकते हैं first month के लिए आपको offer है 118 rupees वाला 30 days के लिए अब मैं उस पर click करके बताती हो then अब हमें card ये UPI net banking वारेजिस से भी करना चाते हो easily कर सकते हो पे करनी है then OTP enter कर देनी है then verify कर देना है action completed payment successful हो चुका है 30 days के लिए subscribe भी हो चुके है friends अब हमें जाना है orders page पर यहां पर जाके रुख जाना है अब हमें जाना है बिगमी दास customer application पर जहां पर अब हमें जाके order देनी है order देने के बाद यहां पर आके check करनी है यहां पर हमारा store अब लेबल है यहां पर हम add करते है product को okay then यहां पर जाएगा card में card पर जाना है card पर जाने के बाद हम हमें check out करते देनी है then address select करनी है then continue then successfully order order हो चुका है अब हमें जाना है बीद्वी लास वैडर अप्लिकेशन पर जाके मैं बढ़ाती हूं friends देखे friends यहां पर order आ चुकी है अब हमें हम पर अक्सप्ट कर देनी है अक्सप्ट करने के बाद अब हमें जाना है confirm orders पर confirm orders पर जाने के बाद यहां पर completed देनी है completed हो चुकी है और यहां पर आपको messages आ जाएंगे notification panel में और order delivered होने के बाद delivery का message आ जाएगा और accept करने के बाद accepted by vendor के message आ जाएगा जान यह हो गए हम friends वाटर सुपेश आपको कैसे create करना है इस वीडियो में मैंने बताया है thank you friends thank you for watching this video series को continue रखना और like share और subscribe करना मद फूलिएगा friends thank you